प्यारे विद्यार्थियों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। ठीक, हिंदी लिखने में यह गलती कदापि न करें। सीरीज सीरीज पूरी लेकर के आई हूँ। भाग आठ हो चुके हैं, ठीक है, आठवां भाग आज हो जाएगा। इससे पहले के वीडियो आप देखें और उनके अनुसार जो है अपनी लिखावट बनाने की कोशिश करें। आपकी लिखावट में आश्चर्यजनक परिवर्तन आएगा, ये मेरा दावा है, ठीक है। अगर नहीं आएगा तो कमेंट सेक्शन खुला है, आप जहाँ पर भी गलती हो रही है आप जो है अपनी राइटिंग की पिक मुझे भेज सकते हैं और उसमें मैं आपको बताऊंगी कि आप कहाँ पर गलती कर रहे हैं। एक रास्ता ये है। दूसरा, बहुत आसान से तरीके हैं। ये आकृतियाँ होती हैं, जब तक हम इन ये आकृतियाँ कैसे बनती हैं इसके नियम नहीं पढ़ेंगे, हमारी लिखावट अच्छी होती ही नहीं है, और चाहे वो हिंदी की हो चाहे क्या किसी भी भाषा की हो, ठीक है। और आपके कमेंट आए हैं कि हमको इंग्लिश की भी सीरीज चाहिए। इंग्लिश की सीरीज़ तो अभी आ, मैंने चलाई नहीं है, एक दो दिन में आ जाएगी वो। और ज़रा यहाँ पर बारिश तेज़ हो रही है तो नेट की भी परेशानी हो रही है, आप लोग समझें। और उसका लिंक मैंने दिया है, जिस जिस बच्चे के भी आ, कमेंट आए हैं हमें इंग्लिश वाली दी सीरीज चाहिए करके, इंग्लिश के मेरे वीडियोज हैं पाँच छः जो मैंने दिए हुए हैं पहले, आप उनको देखिएगा, बहुत फ़ायदा होगा आपको। चलिए लिए चलती हूँ आज की सीरीज, आज के भाग पर। भाग आठ है और इसके अंतर्गत हम गलती निकालेंगे फ, ब और भ की, कहाँ पर हम इनको लिखने में गलत करते हैं, ठीक है। सबसे पहले गलती बताऊंगी। अब अमूमन कोई भी जब फ लिखता है या फल लिखता है तो ये फ हो गया, ठीक है, ये फ ये दे दिया, बस फ पूरा हो गया। ये फ बिल्कुल गलत है, सीरीज है, यह गलती कदापि न करें, इसलिए मैं पहले गलती बता रही हूँ। और अब आपको बनाना कैसे है ये सिखाती हूँ। कल मैंने प बताया था भाग सात में, आप देख लीजिएगा। तो और बिल्कुल आसान तरीका है, आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर एक सेक्शन बना हुआ है हिंदी लिखने में यह गलती कदापि नहीं कर, करें, और सारे वीडियोज उसी के अंदर हैं, ठीक है। अब बिल्कुल पौ बनाएंगे, ये हमारा पौ बन गया। पौ बनाना सिखाया है मैंने, कोना नहीं बनाना है बिल्कुल, ये मोड़ काटना है और पहले खड़ा पाया लेकर के मोड़ काटना है। और ये पौ जहाँ पर हम पौ का अंतिम छोर यहाँ से थोड़ा आगे बढ़े बढ़ेंगे, इसके इसके तिरछे पाए को खींचे और अंदर की तरफ मोड़ दें। इतना आपको करना है, पूरी पंक्ति दें, ये बन गया फौ, ठीक है। ये बड़ा सा फौ बना करके दिखाया मैंने आपको। अब छोटा फ्रंट करते हैं इसका, जिसको निबंध वगैरह लिखना होता है, ठीक है। ये फौ, ठीक है, ये ऐसे लिखिएगा, बिल्कुल इसका सही फ्रंट ये है। अगर आप इससे भी छोटे फ्रंट में, अगर इससे भी छोटे अक्षरों में आप लिखना चाहते हैं तो प्रैक्टिस करेंगे, अपने आप जो है राइटिंग सही आ जाती है। और एक चीज़ आप स्पीड के लिए कह रहे हैं, स्पीड जो है अगर आप दो घंटे में भी कई आ, ये आ, प्रतियोगी परीक्षाओं के जो परीक्षार्थी हैं उन्होंने दो दो एक एक दिन में राइटिंग तो सही कर ली, लेकिन स्पीड तभी आएगी जब हफ्ता दस दिन आप जो है अपनी ये हिंदी लिखावट को देंगे। ठीक है, एक एक पैराग्राफ लिखेंगे, एक एक पेज लिखेंगे, अपने आप आपकी स्पीड बिल्कुल नॉर्मल आ जाएगी। ठीक है, अब जैसे कि हमने फल लिखा, ये देखिए फल लिखिए मेरे साथ, ये फल, ये फिर से लिखिएगा, छोटे में लिख करके दिखाती हूँ मैं, ये फल ऐसे लिखिएगा, पूरा ढकिएगा, पंक्ति बिल्कुल सीधी, अक्षर को बिल्कुल पूरा ढकना है। और अक्षर को ढकना क्या कहते हैं करके मैं हर बार वीडियो में बताती हूँ। अब हमने फौ तो लिखा, जैसे हमने फौ लिखा, ये फौ लिख दिया हमने, यहाँ पर इसको थोड़ा सा इसको पंक्ति अधूरी दी, अधूरे तरीके से अगर इस इसको हमने कवर करना है, पूरे इसके इसका एरिया जहाँ तक आता है, जहाँ तक इसका क्षेत्र आता है, वहाँ तक पूरी पंक्ति देनी है हमने। ठीक है, पूरा इसको ढकना है। जैसे फिर लिख करके दिखाती हूँ, अगर आप फौ लिखते हैं तो ऐसे लिखिएगा, और फौ का क्षेत्र यहाँ तक, यहाँ से शुरू होता है तो पूरा ढकिएगा इसको, ऐसे पंक्ति दी, दे दीजिएगा। ठीक है, जैसे अब मैं लिखती हूँ फल खा, फल या ताज़ा फल खा, जो भी लिखते हैं आप, फल खा, खौ लिखना बताया मैंने, बिल्कुल वैसे लिखिएगा, फल खा, ये हो गया। ठीक, अब अब चलते हैं बॉ में। बॉ, अब गलती कहाँ पर होती है बॉ लिखने में? ये बॉ बनाया, ये ये बॉ, सब खुश कि बॉ लिखना सीख सीख गए या हम बॉ लिखते हैं, और लास्ट में जब मीटिंग्स होती हैं, पीटीएम होता है, उसमें कहते हैं कि टीचर भी शिकायत, आपके बच्चे की ना हैंड राइटिंग बहुत ख़राब है, हिंदी में तो इतना गंदा लिखता है कि पता ही नहीं चलता है कि लिखा क्या है। जब बच्चे को उसकी उस, उसका बेसिक नहीं सिखाएंगे, उसका जो आधारभूत जो हम इसके नियम हैं वो नहीं सिखाएंगे तो बच्चा सीखेगा कहाँ, वहीं से उसकी आदत जो है गलत लिखने की पड़ जाती है। ठीक है, अब बॉ को, ये तो गलती है हमारी, बिल्कुल गलत। बॉ को क्या करना है, जैसे मैंने कौ बनाना सिखाया आपको, बिल्कुल इसको सबसे पहले इसको क्या लीजिएगा, अंडाकार लीजिए, ठीक, बिल्कुल गोल नहीं बनाना है, पाया बिल्कुल सीधा, और काटना कहाँ है, तिरछा काटना है, तिरछा काट करके इसके बेस तक लाना है। ठीक है, ये तिरछा काट करके बिल्कुल ये दो भाग लगभग लगभग कोशिश कीजिए कि ये दो भाग बराबर हों। ठीक है, पूरा ढक दीजिएगा। बॉ का क्षेत्र यहाँ से शुरू होता है तो आधा बिल्कुल नहीं ढकना है, ये पूरा ढकना है। जैसे हम लिख, लिखते हैं बात लिखते हैं या कुछ लिख दें, बकरी बात जो भी आप लिखते हैं, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर बकरी लिख दिया है, ठीक, ये पूरा ढके, पूरा ढके, ठीक है, बकरी या वर्फ, बर्फ लिखें, जो भी लिखते हैं। अब चलते हैं, ये बिल्कुल सरल है और छोटी-छोटी तकनीकें हैं। जब आप जो है इन आ, इनको अपनाएंगे, इन छोटी-छोटी ट्रिक्स को अपनाएंगे, अपने आप हमारी राइटिंग सुधर जाती है, हमारी लिखावट सुधर जाती है, ठीक। अब भौ से हम लिखते हैं, जैसे भौ में गलती कहाँ होती है, सीरीज है यह गलती कदापि ना करें, ठीक। आपको ये गलतियां नहीं करनी है। अगर आपने हिंदी लिखावट अच्छी बनानी है तो ये गलतियां बिल्कुल नहीं करनी है। अगर आप गलतियां करेंगे तो आपकी लिखावट बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी, ठीक है। अब जैसे भौ लिखते हैं, सबसे पहली गलती, जहाँ तक मैंने जितनी गलतियां पकड़ी हैं उसमें सबसे पहली गलती ये भौ बिल्कुल नहीं होता है। सबसे पहले भौ का सिर खुला होता है और इसका अंतिम छोर बंद होता है, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। पहली गलती जहां पर होती है। दूसरी गलती, भौ के सिर में कभी भी पंक्ति नहीं होती है, पंक्ति जो है सिर को छोड़ करके होगी, बिल्कुल गलत है, गलती बता दी मैंने। अब मैं बताती हूँ कि भौ कैसे बनाना है। ये आप बनाइए भौ, बिल्कुल क्लोज कीजिए, इसको बिल्कुल बंद करना है और खड़ा पाया बिल्कुल सीधा। और जहाँ से हमारा भौ मुड़ता है लगभग लगभग इसकी दूरी आपस में बराबर होनी चाहिए। और मैं तो ये कहूँगी कि ये सीरीज जो है विद्यार्थियों से ज़्यादा ये अध्यापक अध्यापिकाओं और अभिभावकों के लिए है, जो अपने बच्चे को घर में एज अ ट्यूटर पढ़ाते हैं, ये अभिभावक, और जो हिंदी का जो भी शिक्षक और शिक्षिका हैं स्कूल में, आपसे मेरा करबद्ध निवेदन है कि इस सीरीज को देखिए और इसी के अनुसार अपने बच्चों को सिखाइए, कभी भी लिखावट खराब नहीं होगी, ठीक है। ऐसे लिखावट हो जाएगी जैसे कि पेपर की लिखावट है, टाइपिंग की लिखावट है, ये हो जाएगी, ठीक है। ये हमारा बहुत सही है। फिर बहुत लिख करके दिखाऊं, ठीक है। ये सिर जो है कभी बंद नहीं होता है और बे इसका आधार कभी खुला नहीं होता है, जहाँ पर से मुड़ता है वो कभी खुला नहीं होता, सिर कभी बंद नहीं हो, होता है और सिर में पंक्ति नहीं पड़ती है, ठीक। अब मैं लिखती हूँ आपके मेरा भवन, ठीक है, सिर्फ भवन लिखती हूँ, भ व न। मैंने नौ लिखना भी सिखा दिया आपको।
पहली वाली सीरीज में प तक लिखा था, आज फ ब भ यहाँ तक हमने सीखा। अब प्यारे विद्यार्थियों और सम्मानित अभिभावक वर्ग, शिक्षक शिक्षिकाएं, अगर मेरे इस जो भी मैंने आपको बताया है, जो तकनीकें मैंने बताई हैं, जो रूल्स मैंने बताए हैं, जो नियम मैंने बताए हैं, अगर इनको लगाने के बावजूद भी आपकी लिखावट में सुधार नहीं आ रहा है तो आप एक काम कीजिएगा, अपनी हैंडराइटिंग की पिक भेज दीजिएगा, उसमें मैं बता दूंगी कि आपने गलती कहाँ कहाँ पर की है। या फिर आप जो है नियम को एक एक वीडियो को पॉज कीजिए बीच में कि बताया क्या जा रहा है, गलती कहाँ पर है। देखिए मैं पहले पहले गलती बता रही हूँ और इससे भी पहले मैंने वीडियोस दिए हुए हैं ये, लेकिन वो सीरीज के रूप में नहीं है, ये मानती हूँ, और मिलियंस व्यूज उस उनमें हैं। आप जो है कई विद्यार्थियों ने, परीक्षार्थियों ने वो लाभान्वित हुए हैं उससे, उससे आप कमेंट पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और ये ट्रिक हंड्रेड परसेंट काम करती है। अगर आपको लिखावट सुधारनी है तो ये नियम आपको लगाने पड़ेंगे। और वीडियो कैसा लगा, उत्साहवर्धन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को इस निःशुल्क शिक्षा का लाभ मिल सके, ठीक है। और ज़रा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको पसंद आए आए तो, कोई गलती है तो वो भी बता दीजिएगा। और एक साथ में एक बार मेरे साथ रोज के जैसे बोलिएगा, जय हिंद जय भारत। जब आप कमेंट में लिख करके भेजते हैं वंदे मातरम जय हिंद जय भारत, तो मैं आ, मेरा उत्साहवर्धन होता है। और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।